हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूखा मटन की रेसिपी। अगर आप सूखा मटन बनाना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल और यूनिक रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनती है। चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। सूखा मटन बनाने के लिए यहाँ मैंने गैस पर कुकर चढ़ा दिया है। यहाँ मैंने आधा किलो मटन ले लिया है। ये बोनलेस मटन है, आप चाहे तो विद बोन्स भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें और एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर चार सीटी आने तक कुक करेंगे। चार सीटी बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। कुकर ठंडा हो चुका है, चलिए चेक कर लेते हैं। मटन अच्छे से कुक हो चुका है, इसे हम साइड में रख देंगे, इसे बाद में यूज़ करेंगे। चलिए सूखा मसाला बना लेते हैं। यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तब इसमें दस से पंद्रह काली मिर्च, तीन लौंग, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, सारे खड़े मसालों को थोड़ा चटकने देंगे। इससे खड़े मसालों का मटन में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब इसमें एक मीडियम साइज़ बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमें एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है, जब तक कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है, प्याज भी थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें तब तक पकाना है जब तक इसका कच्चापन निकल जाए। प्याज ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है, अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमने अच्छे से पका लिया है। अब हम इसमें दो हरी मिर्च कट करके ऐड करेंगे। साथ ही इसमें आठ से दस कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ता डालने से मटन में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हमने जो मटन कुक करके रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। मटन के साथ मटन का स्टॉक भी इसमें ऐड कर दें और थोड़ा मिक्स कर लेंगे और ढक कर मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे जब तक कि मटन ड्राई हो जाए। यहाँ मैंने मटन को सात से आठ मिनट तक कुक किया है और मटन पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच कुटा हुआ धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच तंदूरी मसाला और थोड़ा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर थोड़ा मिक्स कर लेंगे। मटन सूखा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही डिलीशियस और जूसी मटन बना है। इसे रोटी पराठा नान के साथ खाए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं पर्सनली इस रेसिपी को दाल चावल के साथ पसंद करती हूँ। दाल चावल के साथ ये सूखा मटन बहुत ही डिलीशियस और टेम्पटिंग लगता है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.